हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने आज selfie cake बनाया है। अगर आपको इस केक में दो चीज़ के बारे में जानना है कि इसका रेड कलर कैसे आया और इसकी ऐसे हाइट मैंने कैसे दी है, तो पूरा वीडियो देखें आप। मैं यहाँ होममेड प्रीमिक्स का यूज़ कर रही हूँ। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप वहाँ से देख सकते हैं। दो कप होममेड प्रीमिक्स मैं ले रही हूँ। इसमें आप ऑयल और वाटर कैसे ऐड करेंगे उसका आसान सबसे तरीका ये है कि वन कप अगर हम होममेड प्रीमिक्स ले रहे हैं तो उसमें वन थर्ड कप पानी डालेंगे और टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे, रिफाइंड ऑयल। तो उसी हिसाब से मैंने दो कप में डाल दिया है। मैंने दो बार one third one third cup पानी डाला है और चार टेबल स्पून इसमें ऑयल डाला है, रिफाइंड ऑयल। और साथ ही मैं इसमें पाइनएप्पल अरोमा डाल रही हूँ ताकि स्पंज में भी पाइनएप्पल का फ्लेवर अच्छा आ जाए। इसे अच्छी तरीके से मैं एक मिनट के लिए मिक्स कर लूँगी। सेवन इंच के केक टिन में मैंने रिफाइंड ऑयल लगा दिया था, मैंने उसमें पार्चमेंट पेपर भी लगा दिया है और इसे अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। स्पैचुला से मैंने सारे को इकट्ठा भी कर लिया है। अब मैं इसे केक टिन में डालकर 180 डिग्री पे मैं इसे बेक करूँगी 40 मिनट के लिए। प्रीहीट भी मैंने 180 डिग्री पे ही किया था। होममेड प्रीमिक्स है इसीलिए मैंने इसे 180 डिग्री पे बेक किया है। इस केक के लिए मैंने ऐसा दो स्पंज बना लिया है। डेढ़ कप मैं क्रीम यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं इस तरीके से आज इसमें क्रीम यूज़ करूँगी, बहुत ज़्यादा क्रीम भी नहीं लगेगा और बहुत ही अच्छा और दो केजी का ये करीब करीब मेरा केक बन जाएगा। इसे मैं अच्छी तरीके से बीट कर लूँगी। कुछ कमेंट्स आते हैं कि मैम आप कैसे क्रीम बीट करती हैं, इसकी वीडियो बनाएं, तो मैंने इसकी पूरी वीडियो भी बना ली है, मैं जल्दी ही आपके साथ शेयर करूँगी। आज दो खास चीज़ है कि आप हमेशा परफेक्ट रेड कलर खोजते हैं कि कैसे बनता है, तो आज मैं वो बनाकर आपको दिखाऊंगी कि बेकरी जैसा परफेक्ट रेड कलर आप कैसे बना सकते हैं। बेकरी में जो कलर यूज़ करते हैं उसी कलर को बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा यहाँ क्रीम निकाल लिया है। और बेकरी में जो यूज़ करते हैं कलर रेड कलर लाने के लिए, उसी कलर को मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। ये रेड वेलवेट केक बनाने के लिए कलर यूज होता है।
ये फ़ूड कलर है और इससे मैं मिक्स कर रही हूँ क्रीम में और मिक्स करने के बाद इससे खूब अच्छी तरीके से मिक्स करना है। जितना अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे इसका रेड उतना ही अच्छा निकल कर आएगा। लेकिन इससे ज़्यादा मिक्स करने से क्रीम पतला हो जाता है थोड़ा सा, तो इसके लिए आप चिंता ना करें। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट रेड आ गया है। अब मैं इससे अच्छी तरीके से सील करके तब मैं फ्रिज में तीन से चार घंटे के लिए छोड़ दूँगी। इस तरीके से मैं इसे एकदम से एयर टाइट कर दूँगी ताकि इसमें कोई भी एयर ना जाए और इसे मैं तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में छोड़ दूँगी। आप देख सकते हैं कि होममेड प्रीमिक्स का कितना परफेक्ट केक बना है और कितनी अच्छी जाली आई है। कुछ भी ट्राई करने से होता है, आप अगर ट्राई करेंगे होममेड, अगर जिसे मैदे का केक पसंद है तो वो इस केक को बना सकता है, बहुत ही परफेक्ट केक बनता है। दोस्तों अब आप ध्यान से देखें कि मैंने इसे कैसे कट किया है। मैंने एक साइड पतला रखा है और एक साइड को मोटा किया है, तो मैं इसे तिरछा कट करने वाली हूँ। मैं आप देख सकते हैं मैं निशान लगा रही हूँ। पहले एक साइड में मैंने पतला रखा है और एक साइड में मैंने मोटा रखा है, यानी बिल्कुल तिरछा कट करना है इसको। मेरे चैनल पे कई कमेंट आए थे कि मेरा स्पंज बिल्कुल सीधा नहीं कटता है, तो मैं आज उस क्वेश्चन को भी सॉल्व करके दिखाऊंगी कि मैं कैसे काटती हूँ कि एकदम सीधा कटे। ये लेयर तो मुझे तिरछा काटना था, इसलिए मैं पहले निशान लगाकर और इस तरीके से तिरछा काट रही हूँ। ये देखिए, एक तरफ ये पतला है और दूसरी तरफ मोटा है, और दोनों पतले साइड को एक तरफ कर देंगे और दोनों मोटे साइड को हम एक तरफ कर देंगे। इससे हमारा selfie cake का डिज़ाइन बहुत ही अच्छा आने वाला है। आप देख सकते हैं दोनों पतले साइड को मैंने एक तरफ कर दिया और दोनों मोटे साइड को मैंने एक तरफ करके हाइट दे दिया है उसे। जिनका लेयर सही से नहीं कटता वो अभी इस समय एकदम ध्यान से देखें। मैंने नाइफ को एक तरफ ही रखा है, मैं नाइफ को नहीं घुमा रही हूँ। मैं टर्न टेबल को घुमाते हुए पहले निशान बनाती हूँ और उसके बाद टर्न टेबल को घुमाते हुए मैं धीरे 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 नाइफ़ को अंदर की तरफ लेकर जाती हूँ, लेकिन नाइफ़ मेरी एक ही दिशा में रहती है। मैं मैं नाइफ़ को बहुत ज़्यादा नहीं टर्न करती हूँ। ये देखिए होममेड प्रीमिक्स में कितनी अच्छी जाली आई है। नैपकिन पेपर रखने के बाद हल्का सा पानी डालने से हमारा केक बेस इधर उधर नहीं खिसकता और अच्छी तरीके से उस पर स्टिक रहता है, तो हम आराम से केक बना सकते हैं।
मैंने थोड़ा सा पाइनएप्पल एम्बल्सन क्रीम में मिलाया था पाइनएप्पल फ्लेवर देने के लिए और मैं पहला लेयर इस पर डाली हूँ। पहला लेयर मेरा जो बराबर है वो वाला मैंने इसमें डाला है। मैंने दो स्पंज बनाए थे तो एक लेयर को मैंने बराबर काटा है, जैसे दो पार्ट में काट लिया है। पाइनएप्पल क्रश मैं इस क्रीम के साथ साथ डाल रही हूँ और साथ ही मैं इसको लेयर पे अच्छी तरीके से लगा दूँगी। दोस्तों, अगर आपको baking करने में किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कोई भी चीज़ को देखते हैं तो उसको अच्छी तरीके से फॉलो करें। अब जैसे मैं इसमें क्रीम कैसे लगा रही हूँ, कट कैसे कर रही हूँ, ज़रूरी नहीं कि मैं हर चीज़ बोलूँ, आप उस चीज़ को मेरे एक्टिविटी से, मेरे करने के तरीके से भी आप बहुत कुछ सीख सकते हैं कि हाँ ये ऐसे कर रही हैं तो मुझे भी ऐसे करना चाहिए ताकि मेरा भी केक अच्छा कटे या मेरा भी क्रीम अच्छा बने। दूसरे लेयर को भी मैंने डालकर इस पर क्रस्ट लगा लिया है। अब मैं नेक्स्ट लेयर जो तिरछा मैंने कट किया था उसको डाल रही हूँ और इस पे मैं पानी से सोक करने के बाद मैं क्रश नहीं लगाऊँगी, क्योंकि क्रश लगाऊँगी तो तिरछा लेयर है तो वो हल्का स्लिप कर सकता है, इसलिए मैं इस पर क्रीम से ही उसे स्टिक कर दूँगी। और दोनों हाइटेड पार्ट को मैं एक साइड में करूँगी और दोनों पतले पार्ट को मैं एक साइड में करके इसे इस तरीके से तिरछा में लुक दूँगी। इस तरीके से मैं क्रीम को लगा लूँगी। आप इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर कमेंट करें कि केक कैसा बना है। इस तरीके से साइड से इसको हाइट देते हुए क्रीम लगाना है और इसे क्रम कोट करने के बाद मैं 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दूँगी ताकि मैं फाइनल जब आइसिंग करूँ तो परफेक्ट हो आइसिंग। दोस्तों, क्रीम पतला हो जाता है, मेरा मेल्ट हो जाता है, बहुत सारे कमेंट आते हैं ऐसे। तो इसके लिए आप देख सकते हैं कि जब भी मैं क्रीम यूज़ करती हूँ, जितना क्रीम मुझे ज़रूरत रहता है मैं निकालती हूँ और यूज़ करती हूँ और बाकी बचे क्रीम को अच्छी तरीके से ढककर फ्रिज में रख देती हूँ और फिर दोबारा ज़रूरत पड़ती है मैं दोबारा निकालती हूँ और फिर से उसे उतना ही निकालती हूँ जितनी की मुझे ज़रूरत होती है। तो इसलिए आप भी इसी तरीके से अगर करेंगे तो आपका भी क्रीम मेल्ट नहीं होगा और आपको भी दिक्कत नहीं आएगी आइसिंग करने में। मैंने कहा था ना कि इसमें मैं बहुत ज़्यादा क्रीम नहीं यूज़ करने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने ऊपरी लेयर को अच्छी तरीके से कर लिया और साइड में बहुत अच्छी तरीके से मैंने फिनिशिंग नहीं दी है क्योंकि मुझे यहाँ डिज़ाइन बनाना है नोजल से।
इस तरीके से मैं छोटे वाले हार्ट शेप से मैं डिज़ाइन बना लूँगी। मैं यहाँ पे वन एम नोज़ल ले रही हूँ, साथ ही मैं यहाँ पे फोर्टी सिक्स नंबर का नूर नोज़ल ले रही हूँ और ये विल्टन का ट्वेंटी वन नोज़ल मैंने छोटा वाला यूज किया है। मैं सेवन इंच का केक बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने सिक्स इंच का मिरर लिया है जो मैं उसके ऊपर फिट करूँगी। और ये रहा हमारा रेड कलर जो परफेक्ट तैयार हो चुका है। सिक्स इंच के इस मिरर को मैं बीचों बीच रख दूँगी। इसे सावधानी से रखें क्योंकि एक बार रखने के बाद ये अच्छी तरीके से उस पर सेट हो जाता है, फिर इधर उधर करने में आपका केक ख़राब हो सकता है। और ये हमारा रेड कलर भी बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट हो चुका है और ये देखिए, आप देख सकते हैं हार्ड हो चुका है, लगाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इसे मैं अच्छी तरीके से फिर से मिक्स कर लूँगी और उसके बाद इससे मैं डिज़ाइन बनाने वाली हूँ, जिसके लिए मैं इसे एक पाइपिंग बैग में डाल दूँगी। बहुत ज़्यादा डार्क कलर तो यूज़ नहीं करना चाहिए, लेकिन मुझे आप लोग को दिखाना था कि परफेक्ट रेड कलर कैसे बना सकते हैं। आप लोग बहुत परेशान रहते हैं और बहुत बार क्वेश्चन करते हैं ये कि रेड कलर कैसे बनता है, परफेक्ट रेड कलर कैसे बनता है। और आप देख सकते हैं कि बिना मैंने कोई भी स्प्रे भी नहीं किया, सिर्फ कलर से मैंने इस तरीके से बना लिया। और ये कलर आप कहाँ से मंगा सकते हैं तो आप चिंता बिल्कुल ना करें, मैं इसके लिए एक अलग से अगली वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप इसे कहाँ से मंगा सकते हैं। तो आप मेरी अगली वीडियो का इंतज़ार करें इस रेड कलर को लाने के लिए, और मैं आपको उसमें डिटेल बताऊंगी और मैं उसमें लिंक भी दूंगी कि आप वो उससे घर बैठे मंगा सकते हैं। मैं नूर के 46 नंबर नोज़ल से इस तरीके से डिज़ाइन बना रही हूँ। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद आप बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। अब मैं विल्टन के ट्वेंटी वन नोज़ल से इस तरीके से पूरे में स्टार बना दूंगी। और अगर आपके पास ये वाला नोज़ल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप छोटे वाले स्टार कोई भी नोज़ल से इस तरीके से पूरे में डिज़ाइन बना सकते हैं। इस तरीके का डिज़ाइन बनाना था इसीलिए मैंने इस पर पूरी आइसिंग नहीं की थी। अब मैं वन एम नोज़ल से इस तरीके से रोजेट बना दूंगी जिससे ये काफ़ी खूबसूरत लगेगा।
वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, मैं हर एक कमेंट का जवाब देती हूँ। आपके क्वेश्चन का आंसर भी मैं दूँगी। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत रेड कलर आया है। selfie cake बनकर तैयार है। अब मैं इसे फाइनल लुक दे रही हूँ। तो दोस्तों कमेंट करके बताइए मेरा selfie cake कैसा बना और कैसा रहा मेरा ये ट्रिक के इस तरीके से इस शेप में केक बनाने का। ये देख सकते हैं मैंने खुद की selfie भी ले ली है इसमें। अब मैं इसे आपको चारों तरफ से घुमाकर भी दिखाती हूँ कि इसका लुक कैसा आया है। और आप देख सकते हैं आप अपने घर में भी इसे बना सकते हैं और एंजॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ।